Hey guys, welcome to my YouTube channel technical postcard and finally वो दिन आ गया है जब मैं first camera review unboxing करने वाला हूँ और so excited, so friends बता दू कि ये जो camera है ये काफी light weight और compact है और जितने भी vlogger से इसी को use करते हैं और अभी अभी में ये काफी popular हो चुका है और लगबग इसको एक डेट साल हो गया है, market में आये हुए हैं और ये actually 200D का ही upgraded version है उसमें कुछ और चीज़े सामिल की गई है तो ये मेरा first unboxing है तो उमीद करता हूँ आप इसे enjoy करेंगे और एक request है आगे बढ़ने से पहले कि यदि आप इस channel पे नए हो तो please इस channel को subscribe कर दीजे और bell icon को दबा दीजे ताकि मेरा हर नया video आपको मिल सके तो चलते हैं unboxing की और उसके बाद हम फिर मिलते हैं तो हमें जिस गड़ी का इंचब्दार है तो बॉक्स ओपन हो चुका है और यह हमारी वो दो चीजे हैं Amazon वालों ने packing बहुत अच्छी की यह डाल कर ताकि हमारे जो item है वो damage ना हो तो फाइनली यह हमारे दो items है और देखते हैं कि इसके अंदर क्या है तो सबसे पहले हम इस चीज को निकाल देते हैं और इस बार बेक काफी अच्छा दिया है oh my god EOS ठीक है काफी form भी दिया हुआ है ताकि हमारा item damage ना हो तो काफी अच्छा बेग है मजबूत है इसको अलग कर देते हैं तो बॉक्स के उपर जो लिखा है EOS 200D Mark II और यह सिंगल लेंस किट है वाइफाई है सैटिफाइड वाइफाई सैटिफाइड है ब्लुटूथ भी है HDMI केबल से हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं और नीचे दिया हुआ है कि यह जो कैमेरा है यह 24.1 Megapixel है और इसकी जो ISO 25600 है फोटोस के टाइम है और जब वीडियोग्राफिक की जाती है जब वीडियोज लिए जाते हैं तो 12800 तक का इसका ISO रेंज है डूएल पिक्सल ओटोफोकस है जो की काफी अच्छा हमें यह इसका मिल जाता है उप्शन और उसके अलाज उप्शन है 4K रिकोर्डिंग है इसके अंदर जिसका क्रेज चल रहा है और वर्टिकल एंगल LCD है यह वाइफाई ब्लूटूथ आरड़ी इसमें हमने देख लिया और 16GB कार्ड इसके अंदर हमारे को मिल जाएगा जिसके साथ केरी केस भी दिया हुआ है तो हमें मिल जाती है कुछ मैनुल्स की जो बुक्स है शोट शोटी वो मिल जाती है तो यह हमें मिल गया है वारंटी कार्ड और यह वारंटी कार्ड हमें मिला है दो साल के लिए तो काफी अच्छा है तो यह मैनुल्स एक्चल में हम पढ़ते ही नहीं है तो इसका में कोई कार्ड नहीं है निकालते हैं तो ये तो हो चुका है ये स्क्रिप हो चुकी है ये हमारा 16GP इसके लिए ये इसकी बैटरी हो गई सो जो हमें यहां लेंस मिला है वह 18-15 मैंने सिंगल किट का ये कैमेरा लिया है सो यहां पर इसमें दो मोड मिल जाते हैं एक ओटो फोकस और एक मैनुल फोकस का और नीचे जो अप्शन है वह स्टेबिलाइजर का उप्शन है जिसमें आप अन और आफ कर सकते हैं और यह साथ में मिल गया और काफी और बैसिकली इस लेंस का यूस पोट्रेट मोड की फोटोग्राफी और बेग्राउंड को बलर करने के लिए काफी यूसफुल यह लेंस है तो मैंने इसलिए यही पर्चेस किया है अब हम आते हैं हमारे उस आइटम की और जिसका हमें बेस अबरी से इंतजार था तो आप देख सकते हैं बहुत कॉम्पेक्ट लाइट वेट और बहुत छोटा डिजाइन इस बार कैनन ने मार्केट में उतारा है और यह कैनन 200D का अपग्रेड़ वर्जन है जो काफी लाइट वेट है और हाथ में भी आसानी से पकड़ सकते हैं और बहुत हलका है ज्यादा भारी नहीं है तो यहां पर आपको इसका नेम मिल जाएगा यहां पर फ्लेस दे दिया है और यह 180 डिग्री रोटेशन की स्क्रीन दी हुई है जिसको इस तरीके से अपन रोटेट कर सकते हैं तो फाइनली हमारे यह आइटम्स है तो थोड़ा इनको एसेम्बल करते हैं तो यह लेंज हमने डाल दिया है और फाइनली बहुत अमेजिंग लग रहा है यह बहुत कॉम्पैक्ट एंड लाइट वेट है और यह वाला बटन पहले बाहर की और होता था लेकिन आप इसको हलका सा नीचे रख दिया गया है जो की काफी अच्छा लुक दे रहा है तो अब हम इस पर फाइनली स्क्रिप लगाने के बाद हमारे पास पूरा सेट अप हो चुका है अब यह पूरा फाइनली वो बन गया है जो आप नर्मली देखते हो लड़कों के पास बाहर केट में वो फोटो बगरा खीचते हुए एक चीज में आपको और बता दूँ कि ऐसे फॉर्म आपको कहीं मिल जाए जो किसी एक्रिनिक आइटम या फिर कहीं पे भी मिल जाए आपको ऐसे फॉर्म बहुत काम आने वाले फॉर्म है या आप जब अपने केमरा को बेग में रखते हैं तो बेग में रखने से पहले आप इस तरीके से इस फॉम को रख दीजिए और उसके बाद केमरे को कुछ इस तरीके से करके आप सेफली उस बेग में रख सकते हैं तो डेमेज होने के चांसे बिलकुल भी नहीं रहने वाले हैं तो फ्रेंट्स ये था अन्बॉक्सिंग और आपने सी का अन्बॉक्सिंग देखा है और अब हम बात करेंगे इसके परफोर्मेंस पे तो उसके लिए मैंने कुछ सेंपल्स वीडियो के और कुछ सेंपल्स पिक्चर्स फोटोस के रखे हैं तो सबसे पहले हम photos के samples देख लेते हैं कि इनकी depth, quality, clarity कितनी अच्छी है और ये काफी हद तक depend करता है photo click करने वाले पे तो उसका comparison हम नहीं कर सकते क्योंकि जो जितना photographer अच्छा होईगा वो उतनी अच्छी photos click करेगा तो पहले कुछ photos sample देख लीजिए रीजिए तो ये थे फोटो के सेंपल्स और अब चलते हैं वीडियो की सेंपल्स और मेरी मानों तो इसके वीडियो काफी कूल आते हैं काफी अच्छे आते हैं इवन आप जो वीडियो रिकोर्ड करते हो उसको स्लो मोशन में भी देख सकते हैं और काफी सारे ओप्संज हैं आप देखिए ये वीडियो के सेंपल्स और बताइए कि इसकी परफोर्मेंस कैसी है और कितनी अच्छी है अच्छी है आप जो प्याइए से अच्छी है अच्छी है झाल झाल प्रेंट्स फाइनली ये देखने के बाद एट लास्ट हम इसका रिव्यू दे देते हैं कि आज के टाइम में जो बिगिनर्स हैं फोटोग्राफी के मामले में हो विडियोग्राफी के मामले में हो कोई यूट्यूबर हो जो यूज करना चाता है या कैमरा डी एसलार परचेस करना चाता है तो उनको यही सजेस्ट करूँगा कि और कोई केमरा मत लो यदि आप एक बिगिनर हो तो सबसे पहले यदि आपको केमरा खरीदना है तो वो 200D Mark II ही होना चाहिए क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस, लाइट वेट और काफी अमेजिंग फीचर्स भी है जो आपको बड़े केमराज में मिल जाते हैं तो उमीद करता हूँ फ्रेंट्स की आपको ये वीडियो पसंद आया होगा इसको लाइक जरूर कीजिएगा इस वीडियो को सहर जरूर कीजिएगा तो फ्रेंट्स फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लि जै हिंद